Hi, good morning. Welcome to the your school Fun and Learn. And I Anju Kumari, your EVS teacher, presenting the lesson number 2, a snake charms story. So open your book and let's start. So साथ में आप लोग भी अपनी सेकंड चैप्टर खोलिए। आज इस लेसन में हम सांप पकड़ने वाले व्यक्ति जिसका नाम आर्यनाथ है उसके बारे में बातें करेंगे कि कैसे उसका पूरा परिवार इस बिजनेस में इन्वॉल्व है और कैसे वो स्नेक बीटिंग होने पर होने पर लोगों की मदद करता है। सो चलिए आगे बढ़ते हैं। सो यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ देखिए। I am Aryanath. I can do something special which, uh, which I, I am sure none of you can do. Do you know what I can play the bean? You must be surprised. Yes, I can make snake dance by playing the bean. My family member, the people are known as Kalbelias. My grandfather, my grandfather Roshan Nath, Nathji was famous amongst our people. He could easily catch many poison snakes. He tell me many stories about his part. Come listen to his story in his own word. समझने की कोशिश कीजिए। मैं हूँ आर्यनाथ। तुम्हें जानकर हैरानी होगी कि मैं ऐसा कुछ कर सकता हूँ जो तुम में से शायद ही कोई कर सकता हो। जानते हो क्या, मैं बीन बजा सकता हूँ। हो गए ना हैरान? हाँ, मैं सांपों को अपनी बीन की धुन पर नचा सकता हूँ। यह कला मैंने अपने लोगों से सीखी है। हमारे लोगों को कालबेलिया कहते हैं। मेरे दादा रोशन नाथ जी हमारे जाति में बहुत मशहूर थे। वे बहुत आसानी से खतरनाक और जहरीले सांपों को पकड़ लेते थे। वे मुझे कई बार अपनी बीते दिनों के किस्से अभी भी सुनाते हैं। आओ तुम भी सुनो उनकी कहानी उन्हीं की जुबानी से। तो first chapter, sorry first page हो गया, इसका सेकंड पेज ओपन कीजिए। ये स्टोरी है तो आप ध्यान लगा के सुनिए तो आपको बहुत मजा आएगा। दादाजी मेंबर्स।
From the time of my grandfather and great grandfather, we have always been Sapera. Snake, snake have been an important part of our life. We used to move from village to village carrying our snakes in bamboo basket. Whenever we supported in a village, a crowd would uh, sorry would grand around as we would then take our out our snakes from our basket. Even after the show, people would stay on. They knew that in our tin box there were many types of medicine. For them we made this medicine. From plants collected from the forest, I had learned all this from my grandfather. I felt nice that I could help people with my medicine, even if doctor and hospital were far off. In returns, people would give us some money or food grains. In this way we could manage our life. यहाँ पे देखिए आर्यनाथ क्या बताना चाहता है। मेरे दादा परदादा सभी सब सपेरे थे। हमारी जिंदगी सांपों से ही जुड़ी रही। कंधों पर कांवड़ा जैसे पिटारी लटकाए हम एक गांव से दूसरे गांव घूमते। हम जहाँ भी जाते हमें देखकर लोग की भीड़ इकट्ठे हो जाती। फिर हम पिटारे में रखी बांस की टोकरी में से निकालते अपने प्यारे सांप को। सांप का नाच देख लेने के बाद भी लोग वहीं रुक रुक रुके रहते थे। उन्हें पता होता कि हमारे टीन के डिब्बे में लोगों के कई रो, रोगों की दवा होगी। ये सभी जड़ी बूटियों हम जंगल से इकट्ठा करते। मैंने भी ये सब अपने दादाजी से सीखा है। मुझे अच्छा लगता है कि जहाँ डॉक्टर नहीं है वहाँ वहाँ भी मैं अपनी दवाइयों से लेकर लोगों की कुछ मदद कर पाता। दवाइयाँ के बदले लोग हमें कभी अनाज देते तो कभी पैसे। बस इसी तरह से गुजर बरस हो जाता। सो आप यहाँ पिक्चर देख रहे हैं ना, एक सपेरे है। फिर आप छोटे छोटे बच्चे कैसे एंजॉय करके देख रहे हैं। लास्ट पैराग्राफ में देखिए क्या लिखा हुआ है। Sometimes I was called to place where someone had been bitten by a snake. From the marks of the bite, I tried to find out which snake had bitten the person. I would then give a medicine for that, but I have not always been on time to help. As you know, some snake uh, bites can ever uh, cause death on the spots, but most of the snakes are not poison. Sometime when some farmers would come running for help, shouting snake snake, I would catch that snake. अब यहाँ पे सुनिए, कई बार मुझे ऐसे घरों में भी बुलाया जाता है जहाँ किसी को सांप ने काटा हो, तब मैं सांप के डंक के निशाने से या किस सांप में काटा है उसे मैं सांप के काटने की दवा देता हूँ। पर मैं हमेशा समय पर नहीं पहुँच पाया तो जानते हो कुछ न कुछ सांप ऐसे भी होते हैं जिनके काटने से ही जान चली जाती है, पर ज़्यादातर सांप जहरीले नहीं होते। फिर है कभी कभी जब कोई किसान सांप सांप चिल्लाता हुआ भागा आता है तब मैं भी मैं ही उस सांप को पकड़ता। आखिरकार मैं बचपन से ही सांप पकड़ना जानता हूँ। तो यहाँ पे आर्यनाथ ने क्या क्या बोला आपको समझ में आई? अब पेज नंबर सेवनटीन ओपन कीजिए। पेज नंबर सेवनटीन में क्या है? After all catching snake was something I had been doing since my childhood. Oh those were the good, good days. We could help a lot of people in many ways. We also entertainment then. It was not like today when everyone watching TV for. अब यहाँ पे क्या बताना चाहता है, वो वे बहुत बढ़िया दिन थे लोगों की, हम बहुत मदद कर पाते थे, लोग भी हमारी बहुत इज्जत करते थे। आजकल की तरह नहीं था। अब तो मनोरंजन के लिए ज़्यादातर से लोग टीवी देखते हैं। जब मैं बड़ा हुआ तो मेरे पिताजी ने मुझे सांप के डसने वाले दांत निकालने सिखाए, जहरीले सांप की जहर की नली बंद करना भी सिखाया। अब उसके नीचे देखो थिंक थिंक एंड टेल, यहाँ पर एक्सरसाइज है। एक्सरसाइज में मैं क्या है यहाँ first number, have you ever seen anyone playing a been where? क्या तुमने कभी किसी को बीन बजाते देखा है? और देखा भी है तो कहाँ पे देखा है? फिर सेकंड है, have you ever see a snake where? क्या तुमने कभी सांप देखा है? और अगर सांप देखा भी है तो कहाँ पे देखना देखा है वो बताना है। फिर थर्ड में क्या है, were you scared by it why? क्या तुम्हें उससे डर लगा? और अगर डर लगा भी तो क्यों डर लगा? फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, do you think all snakes are poisons? तुम्हें क्या लगता है सभी सांप जहरीले होते हैं?
फिर लास्ट क्वेश्चन है, in chapter one you read that snakes do not have ears which you can see. Can the snakes hear the been और does it dance with the been moves? What do you think? तुमने पिछले पार्ट में में भी पढ़ा था कि सांप के बाहरी कान नहीं होते, तो सोचो क्या वह बीन की धुन सुन पाता होगा या फिर बीन के हिलने से ही वह नाचता होगा। यहाँ लास्ट पैराग्राफ में देखिए, what can we do? Aryanath, your father used to travel with me ever since he was a young child. He learned to play the been without being taught. These days it is a difficult. Now the government has made a law what no one can catch wild animals and keep them. Some people kill the animals and sell their skin at high price. So, so they made a law against this. Now with uh, this law, how will we earn our livelihood? We people have never killed snakes and sold their snake skin. People say that we keep the snakes in bed. अब आर्यनाथ क्या, आर्यनाथ क्या बताना चाहता है? तुम्हारे पिताजी बहुत छोटी उम्र में से ही मेरे साथ गांव में गांव-गांव घुमा करते थे। उन्होंने बीन बजाना अपने आप से ही सीख लिया था। आज की सोचो तो बहुत परेशानी होती है। सरकार ने कानून बना दिया है कि ना तो कोई जंगली जानवर को पकड़ सकता और ना ही उन्हें अपने पास रख सकता। कुछ लोग जानवरों को मारते हैं और उनकी खाल ऊंचे दामों में बेच देते हैं, इसलिए ऐसा कानून बनाया गया। पर ऐसे कानून बनाने से हमारी रोजी रोटी का क्या होगा? हम सपेरों ने कभी भी सांपों को नहीं मारा, ना ही कभी उनकी खाल बेची। कुछ लोग कहते हैं कि सांप, यहाँ इस सब इस पेज में यही है। अब नेक्स्ट पेज कीजिए, पेज नंबर एटीन पेज में देखिए, condition if we wanted we too could have earned a lot of money by killing snakes, but we would never do that. Snakes are our treasure that we the pass on from one generation to another. We even gift snakes to our daughters when they get married. In our Kalbelia dance we also have movements similar.
तो यहाँ पे है, आप चाहते हो कि हम भी सांपों को मारकर खूब पैसा कमा सकते थे, तब हमारी ज़िंदगी इतनी मुश्किल भरी ना होती। सांपों को मारने की बात तो दूर, यह तो हमारी पूंजी ही है, तो हम अपने आने वाले पीढ़ी को सौंपते हैं। बच्चों को तो हम अपनी बेटियों की शादी में तोहफे के रूप में देते हैं। हमारी कालबेलियाँ नाच में भी सांप जैसी मुद्राएँ होती है। अभी सेकंड पैराग्राफ देखिए। Aryanath, you will have to make a different life for yourself. You have got your father's gift of playing the bean. You and your cousin can form a bean party and entertain people. But do not waste this the knowledge about snakes you have got from your elders. Aryanath, तुम्हें अपने लिए अलग-अलग तरह की ज़िंदगी सोचनी पड़ेगी। तुम भी अपने पिताजी की तरह बीन बजाने में माहिर हो। तुम अपने साथियों के साथ मिलकर एक बीन पार्टी बनाकर लोगों का मनोरंजन कर सकते हो, पर तुम पीढ़ियों से मिले सांपों के इस ज्ञान को व्यर्थ न गंवाना। यहाँ पर नेक्स्ट है, share your knowledge about snakes with the children who live in the town and the city. Tell them that they should not be scared snakes. Help them the poison snake. Tell them how snakes are friends of the farmers. They eat the rats in the field. Otherwise rats would eat the crop. Now you tell our story also. Also make a new story of your life to tell your grandchildren. तुम शहर और गांवों के बच्चों को बताना कि सांपों से ना तो डरने की ज़रूरत है और ना ही नफरत करने की। उन्हें सिखाना कि कैसे जहरीले सांपों को पहचानना है। उन्हें यह भी बताना है कि सांप तो किसान के दोस्त हैं, सांप ना तो खेतों में फसलों को चूहे से कौन बचाएगा। अब तुम उन सभी बच्चों को यह कहानी सुनाना, अपनी ज़िंदगी की एक नई कहानी बनाना। ओके, तो ये इस वीडियो में पार्ट वन के लिए इतना ही है। अब हम पार्ट टू में मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।